आज हम बनाएंगे सफेद मटर के छोले इसे हम बिना लहसन और प्याज के बनाएंगे बिना लहसन और प्याज के भी यह चोले बहुत ही नजबाब लगते हैं खाने में खाने में इसका टेस्ट इतना अच्छा लगता है कि हमेशा आप इससे इसी तरह से बनाकर खाना तो चलिए आज के मटर के छोले के रिसिपी को स्टाट करते हैं मटर के छोले बनाने के लिए यहां पर मैंने एक कम सफेद मटर लिया है इसे मेरे 7-8 घंटे के लिए भीगो कर रख दिया था मटर अच्छी तरह से फूल गए हैं मटर को आप चाहें तो ओभन एट भीगो कर भी ले सकते हैं अब इसे क्या करेंगे दो से तीन बर अच्छी तरह से दो कर इसके पानी को अलग कर देंगे इसे ओबनने के लिए कुकर में डाल देंगे अब इसमें हम एड करेंगे 1-4 टीश्पून हल्दी पाउडर और साथ ही डालेंगे नमक स्वात के अनुसार अब इसमें हम पानी डालेंगे तो यहां पर हम एक कप मटर के लिए 1,5 कप पानी का इस्तमाल करेंगे पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और मिलाने के बाद कुकर के धकन को बंद कर देंगे मटर को हम हाई फ्लेम पर एक सिटी लगने तक पकाएंगे जब एक सिटी लग जाएगी तब गेस के फ्लेम को लो कर देंगे और लो फिलेम पर मटर को 5 मिनिट के लिए पकाएंगे उसके बाद गेस के फिलेम को आफ कर देंगे जब तक मटर हमारी पकेगी तब तक हम आगे की त्यारी कर लेते हैं दो मिडियम साइज के नमांटर को बरे टुक्रों में कट करके मिक्सर जार में डाल देंगे छोटे टुकडों में कट किया हुआ एक इन चद्रक का टुकडा लेंगे तीखे के लिए लेंगे 2-3 हरी मिर्च अभीने हम मिक्सर जार में बारिक पीश लेंगे मटर के छोले बनाने के लिए सबसे पहले करहाई को गरम करेंगे करहाई जब अच्छी तरह से गरम हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे चार से पांच बड़े चमस हरसो का तेल, जब तेल अच्छी तरह से गरम हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे कुछ साभूत मसाले, तो यहाँ पर मैंने डाला है आदा चुटा चमस साभूत जीरा, द जिसे कि इनका फ्लेवर तिल में अच्छी तरह से आ जाए तो यहां पर हमारे मसाले जो हैं अच्छी तरह से भून चुके हैं इनका फ्लेवर तिल में अच्छी तरह से आ चुका है अब इनमें हम डालेंगे कुछ सुखे मसाले मसाले डालें के समय में हम गेस के फ्लेम को लो जिसे कि मसालय जो हैं नहीं धनिया पॉड़र। लेंगे दो चूटे चमच धनिया कि कौंटिटी हम थोडी ज्यादा रखेंगे जीरा पॉडर डियंके चूटे लेंगे चूटसमच अधा चूटे मेक मैस ज्यादा कर सकते हैं डामाटर का पेच्ट बनाते वकत हमने हरी मिर्च का इस्तमाल किया है इसलिए मिर्च हम हिसाब से ही लेंगे अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर अब इन सारे मसालों को हम लो फ्लेम पर एक से देर मिनिट के लिए भूल लेंगे इसमें थोरा सा पानी एड करेंगे ताकि मसाले जो हैं जले तो देर दो लेंगे मिक्सरजाह में थोड़त लगें हुए थे उसे मैं ने पानी से खंगाल लिया है अब इसमें डाल देंगे और ये इसे अच्छी तर चला लेंगे अब इसमें लॉटre से चला के पका देंगे हम स्वरथ के check करेंगे मुटर जो है अची तरह से पक का सौप हो चुके हैं अगर आप की मुटर गले ना हो तो आप इसे एक चीटी और लगाकर पका सकते हैं 5-6 मिनिट फ्राइं करने के बाद देखेंगे कि मसाले जो है अची तरह से गल चुके हैं अब मटर को हम चीतर से चलाएंगे ताकि मटर और मसाले आपस में अच्छी तरह से बिक्स हो जाएं तो यहां पर मैंने मटर को अच्छीतर से मिक्स करिया है यह थोरे गालः जो है छोले में अच्छी तरह से आ चुका है खरे मसाले निकालने के बाद अब इसमें हम उबाल आने का वेट करेंगे जब छोले में उबाल आने लगेगा तब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चमच गरम मसाला पाउडर और साथ ही डालेंगे एक छोटा चमच हाथों से क्रस किया हुआ कसूरी में थी अब nihilapus डालेंगे बारी कटा हुआ अभी इन जीजों को मसी तरह से समय जिसे की इनका फ्लेवर चुलेिंगे अच्छी तरह से आजाए और भर्ड़ा का लूँव फुलेंब दो मिनिट के लिए व्लेंगे दो मिनिट पका हुआ पटाकर इसे हम चेक करेंगे हमारे छोले जो हैं पक कर त्यार हो चुके हैं हमें छोले को इतना ही गाड़ा बनाना है आप अपने जरूरत के अनुसार इसमें कम या ज्यादा पानी डाल सकते हैं पर ठंडा हो जाने के बाद या और गाड़ी हो जाएगी आप जब भी इसमें डालिएगा तो पाने को गरम करके तब डालिएगा अब इसका कलर और टेक्स्चर देख सकते हैं कि ये कितना जवाब बन के त्यार हुआ है अब गेस के फिलेम को कर देंगे बंद और इसके उपर डालेंगे बारी कटा हुआ हरा दनिया और इसे अची तरह से मिला लेंगे एक बार इसे मेरे तरीके से बना कर देखिएगा सबको बहुत ही पसंद आएंगे ये छोले मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा रेसिपी अची लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और नहीं है तो चैनल को सिस्क्राइब करना ना भूल प्रण नहीं रेसिया को सिस्क्वेगा थखिएगा तरीकेक के जरूर िरीके हो गड़ दोorman आके बहुत ही देता हमीं है तो चैर ग्दन